Vivo t2x 5G launch कर दिया है तेरह हजार में, four G B one twenty eight G B variant. कमाल का स्मार्टफोन है, बहुत सारे लोग ऑनलाइन से इसी स्मार्टफोन को खरीदेगा तेरह हजार में। लेकिन इसी प्राइस के आसपास realme c55 भी दमदार स्मार्टफोन है। तो आज इस वीडियो में दोनों फोन के बीच में डिटेल कंपैरिजन करूंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा दोनों फोन में से कौन सा फोन बेस्ट है, कौन सा फोन आप लोगों को खरीदना चाहिए। सबसे पहले डिजाइन के बारे में बात करते हैं। डिजाइन कई हद तक सेम है। realme c55 में बैकसाइड की तरफ ग्लॉसी पैनल देखने को मिलता है, मेरे पास गोल्ड कलर है। यहाँ पे कैमरा के चारों ओर एक बॉर्डर दिया है, फ्लैट एजेस के साथ आता है, लाइट वेट फोन है। अगर आप काफी देर तक एक हाथों में यूज कर रहे हो आपके हाथ दुखेगा नहीं। यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट तो है लेकिन थोड़ा सा रबरिश डिजाइन है, तो उसके वजह से हाथों का निशान या क्रैचेस वगैरह टोटली नहीं आता है। realme c55 का जो कैमरा का मॉड्यूल है ना, वो सेम टू सेम है vivo t2x 5g के कैमरा मॉड्यूल। यहाँ पे चेक कर लीजिए, vivo t2x 5g का गोल्ड कलर ही मेरे पास है और इसका डिजाइन भी काफी अच्छा है, फ्लैट एजेस के साथ आता है, लाइट वेट फोन है, हाथ में पकड़ने में प्रीमियम जैसा फील भी देता है और पॉलीकार्बोनेट तो है लेकिन यहाँ पे भी हाथों का निशान या क्रैचेस वगैरह उतना ज्यादा नहीं आता है। देखिए जो बैक साइड की तरफ कैमरा का स्टाइल है, कई हद तक दोनों फोन के कैमरा स्टाइल सेम है। तो डिजाइन तो अपना अपना ओपिनियन है, बहुत सारे लोगों को रियलमी का डिजाइन पसंद आएगा, बहुत सारे लोगों को वीवो का डिजाइन भी पसंद आएगा। डिस्प्ले के पास देखोगे realme c55 में थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले मिलता है, 6.72 इंच का full HD plus IPS LCD panel, लेकिन यहाँ पे 90 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट दिया है। एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, फिर भी मैंने बहुत सारे कंटेंट वगैरह कंज्यूम करके टेस्ट किया हूं, अच्छा क्वालिटी ही मिलता है। आउटडोर में इस फोन को मैंने यूज किया था, ब्राइटनेस इसका कमाल का है। और एक चीज सबसे बढ़िया है जिसमें कोई भी कमियां नहीं है, वो है सुमन टेक्नो के सब्सक्राइब बटन और लाइक बटन। देरी क्यों, देरी किस बात का, लाइक और सब्सक्राइब दबाओ यार। Vivo t2x 5g में 6.58 इंच का फुल एच डी प्लस, यहाँ पे भी एलसीडी पैनल दिया है, आईपीएस एलसीडी पैनल, यहाँ पे भी एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, लेकिन यहाँ पे कोई भी हाई रिफ्रेश रेट नहीं है, तो इसके वजह से वीवो थोड़ा सा एक कदम पीछे आ जाता है। 90 हर्ट्ज तो कम से कम देना चाहिए था वीवो को। आउटडोर में इस फोन को मैंने यूज किया हूं, आउटडोर ब्राइटनेस इसका काफी अच्छा है और इस फोन में मैंने बहुत सारे कंटेंट कंज्यूम करके भी टेस्ट किया हूं। क्वालिटी आप लोगों को सेम टू सेम मिलेगा जैसे रियलमी के फोन में ही मिलता है। देखिए डिस्प्ले में वीवो में बस एक ही कमियां है, 90 हर्ट्ज नहीं दिया है, जबकि realme c55 में 90 हर्ट्ज डिस्प्ले है। अगर आप लोगों को थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले चाहिए तो भी आप रियलमी के पास ही देख सकते हो। परफॉर्मेंस के पास देखोगे vivo t2x 5g में MediaTek Dimensity 6020 chipset मिलता है, 3,75,000 इसका अंतुतु स्कोर आया है। बेंचमार्क 6 को भी मैंने रन किया था, जो सिंगल कोर स्कोर 691 और मल्टी कोर स्कोर 1773 आया है। उसी जगह में realme c55 में दिया है MediaTek Helio G88 chipset, 2,15,000 इसका अंतुतु स्कोर आया है। मैंने बेंचमार्क 6 को भी रन किया था, 407 इसका सिंगल कोर स्कोर और 1185 इसका मल्टी कोर स्कोर आया है। वीवो के फोन में मैंने भरपूर पबजी खेला हूं, पबजी इस फोन में स्मूथ चलता है, नहीं तो कोई लैग जिटार, फ्रेम ड्रॉप कुछ भी नहीं है, स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा। और मैं कंटिन्यू साढ़े पांच घंटे तक पबजी खेला था vivo t2x 5g में, इसी दौरान मुझे कोई भी हीटिंग इशू नहीं लगा है। और इस फोन में आप लोग smooth and ultra HD and high करके पबजी खेल पाओगे। एचडी हाई करके जब आप लोग पबजी खेलने जाओगे बहुत ज्यादा फ्रेम ड्रॉप वगैरह होगा, लेकिन मेरा सलाह यही होगा कि स्मूथ अल्ट्रा करके खेलना, स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा। Realme C55 में भी मैं कंटिन्यू काफी देर तक पबजी खेला हूँ, चार घंटे के आसपास। यहाँ पे पबजी अच्छा खासा चलता है, लेकिन लैग जिटर वगैरह भी मिल जाएगा। नॉर्मल पबजी खेलने के लिए ठीक ठाक स्मार्टफोन है, मतलब थोड़ा बहुत खेल लेना, आधा घंटा या एक घंटे के आसपास अगर आप लोग खेलते हो तो ठीक ठाक है। ज्यादा टाइम पबजी खेलने के लिए यहाँ पे realme C55 को नहीं बनाया गया है। इस फोन में भी पबजी आप लोग स्मूथ एंड अल्ट्रा और एचडी हाई सेटिंग करके खेल पाओगे। Realme C55 में चार घंटे तक कंटिन्यू पबजी खेला था, तो इसी दौरान इस फोन में भी कोई भी हीटिंग इशू मेरे को दिखा ही नहीं दिया। Realme के फोन में Realme UI run करता है और Vivo के फोन में फनटच UI run करता है। देखिए दोनों फोन का जो कस्टम UI है वो अलग अलग है, लेकिन दोनों ही फोन में बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा दोनों ही फोन के फीचर्स वीडियो का, वो वीडियो जरूर एक बार चेक कर लेना। Realme C55 में डे टू लाइफ यूजेस में थोड़ा बहुत लैग जिटर वगैरह मुझे महसूस हुआ है। जब मैं एप्लीकेशन वगैरह ओपन करने जाता हूँ थोड़ा हद तक मुझे लैगिंग इशू लगा है, कभी कभार जिटर वगैरह महसूस हुआ है। लेकिन vivo t2x 5g में स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा डे टू लाइफ यूजेस में। मैंने बहुत सारे एप्लीकेशन वगैरह ओपन किया था, स्मूथली ओपन हो रहा था। Realme C55 का फोर जीबी वेरिएंट हमारे पास है और इसका रैम मैनेजमेंट बहुत बेकार है, ज्यादातर एप्लीकेशन को रैम में किल करता है। उसी जगह में vivo t2x 5g का सिक्स जीबी वेरिएंट हमारे पास है, vivo t2x 5g का फोर जीबी वेरिएंट भी मिलता है, लेकिन मेरे पास सिक्स जीबी वेरिएंट है। सिक्स जीबी वेरिएंट भी रैम मैनेजमेंट एवरेज ही है। मैंने पबजी को ओपन किया था, किल कर दिया था पबजी को रैम में वीवो, लेकिन बहुत सारे एप्लीकेशन को फिर से रिलोड नहीं कर रहा था, मतलब जिस जगह से छोड़ा था उसी जगह से ओपन कर रहा था वीवो। तो कुछ कुछ एप्लीकेशन में अच्छा परफॉर्मेंस करता है, लेकिन हेवी एप्लीकेशन वगैरह रहेगा उसको रैम में किल कर देता है वीवो। बैटरी के पास देखोगे दोनों ही फोन में 5000 mAh का बैटरी मिलता है, लेकिन जो स्क्रीन ऑन टाइम है वो अलग अलग है। Realme C55 में मैं बैटरी टेस्ट किया था, 100% से 0% तक सिर्फ पबजी खेलकर चार घंटे के आसपास मुझे स्क्रीन ऑन टाइम दिया है। नॉर्मल यूजेस में एक दिन आराम से निकाल के दे देगा, लेकिन vivo t2x 5g में भी 5000 mAh का बैटरी है, इसका स्क्रीन ऑन टाइम साढ़े पांच घंटे के आसपास दिया है। यहाँ पे भी 100% से 0% तक मैंने सिर्फ पबजी खेलकर ही बैटरी टेस्ट कर रहा था, साढ़े पांच घंटे तक मुझे स्क्रीन ऑन टाइम दिया है। तो कहीं ना कहीं बैटरी के मामले में vivo t2x 5g winner ही रहता है। Realme के फोन में 33 वाट का फास्ट चार्जिंग अडाप्टर है, एक घंटा ग्यारह मिनट के अंदर ये फोन फुल चार्ज कर देता है। लेकिन vivo t2x 5g में यहाँ पे 18 वाट का चार्जर है, तो दो घंटे के आसपास लगेगा फुल चार्ज होने के लिए। कैमरा के पास देखोगे Realme C55 में बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप है, 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। Realme के फोन से आप फुल एचडी 60 एफपीएस करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। Vivo T2x 5G में बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप है, 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 2 मेगापिक्सल का सेकेंडरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। इस फोन में भी आप फुल एचडी 60 एफपीएस करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। देखिए दोनों ही फोन के कैमरा सैंपल को साइड बाय साइड देख लीजिए, यहां से अंदाजा लगाइए कि किसका कैमरा बेटर है। मैं आप लोगों के ऊपर ही छोड़ता हूं, बहुत सारे camera sample side by side दिखा रहा हूं। अब बात करते हैं दोनों फोन में से कौन सा फोन बेस्ट है, कौन सा फोन विनर है या कौन सा फोन खरीदना चाहिए। देखिए बैटरी के मामले में Vivo T2x 5G winner रहा है, काफी देर तक चलता है इसका बैटरी। लेकिन चार्जिंग में दोस्तों Realme winner रहता है, 33 वाट का फास्ट चार्जर दिया है। परफॉर्मेंस में Vivo थोड़ा सा बेटर है क्योंकि Dimensity 6020 चिपसेट है, अंतुतु स्कोर वगैरह ज्यादा आता है, परफॉर्मेंस आप लोगों को बढ़िया मिलता है Vivo के फोन में। लेकिन Realme के फोन का जो कैमरा है वो बेटर है कई हद तक। Vivo के फोन का जो कैमरा सैंपल है वो थोड़ा सा लो लगता है मेरे को Realme के कैमरा सैंपल के आगे। दोनों ही फोन बेटर है उसके प्राइस के हिसाब से। अगर आप लोगों को थोड़ा सा बेटर कैमरा चाहिए Realme के पास देखिए। अभी आप डिसाइड कीजिए कि आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हो या कौन से कैटेगरी का फोन आप खरीदना चाहते हो, अच्छा परफॉर्मेंस फोन या अच्छा कैमरा फोन। अभी भी मन में कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में बताओ, मैं हर एक डाउट क्लियर करने का कोशिश करूंगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।